प्रेंट्स अपनी बॉड़ी को हेल्दी रखने के लिए क्या इंपोर्टेंट होता है सिर्फ दो चीजें एक हेल्दी डाइट और दूसरा वकाउट यानि कि एक्सराइज यह जब भी आप कोई प्रॉब्लम होती है तो डॉक्तर आपको हमेशा सजेस्ट करते हैं कि अच्छा प्रॉब्लम बढ़ जाती है तो फिर आप एक्सराइज करने लगते हैं लेकिन उसके बाद भी प्रॉब्लम होती है जो अक्सर लोगों में देखने को मिलती on utiya exercise के बाद पेट दर्द की शिकायत हो ना तो पेट दर्द क्यों होता है और और कौन सा पेट दर्द अच सब्सक्राइब के तक चिन्ट होना चाहिए और कौन सा पैन हैं जिसके लिए आप को चिन्टा ने की Bee It भी चिन्ता और in , उने होते हैं और तो लेकिन के पीजन होना अएक आम इस पर मैंने प्रीविएस में वीडियो बनाई हुई है आप उनको जरू देखिए जिनको भी प्रॉब्लम है तो हैवी वर्काउट से सरीर में जो आपकी बॉड़ी में एसिट बनते हैं उन पर इसका एफेक्ट होता है मुश्टली लोगों को गैस्टो इसो फेगल रिफ्ले लगसी हार्ड बन की प्रॉब्लम है वह बढ़ जाती है इसके कारण से आपको यह प्रॉब्लम हो सकती है तो कभी भी जिन लोगों को यह प्रॉब्लम है खाली पैट एक्सराइज या सूजन का कारण बन सकता है तो यह बहुत सारी चीजों पर डिपेंट करता है कि आप एक्सरसाइज के पहले क्या खा रहे हैं तो अगर आप हाई प्रोटीन हाई फेट वाला खाना खाते हैं तो आपको यह प्रॉब्लम होगी क्योंकि इसकी वज़े से अगर आपको है यह ठंड की स्थिति के सीजन में एक्सरसाइज करना सुरू करते हैं तो भी आपका जो ब्लड सरकूल क्वाजन है तो अच्छी से नहीं हो पाता है जो क्योंकि मसल्स स्रीख होती है जिसके कारण से आपको यह क्यान होता है इसके अलावा ओवर हाईडिटरेशन भी एक रीजन होता है कि आप जब भी एक्सरवाज करते हैं तो आपकार Defense करते हैं तो आपको त्रेणा ब्लड Siya बड़ जाती है कि अधोता है । ही वद्ध हईडिशन हैом हो जाती विए अपको ब्लोटिंग की समस्या हो जाती है। चिह करन के साथ साथ में सूरियम और पानी की मतर्था सरीर में पानी वर्टेंशन होता है और आपको साइज करने के दौरान ये दर्ध महसूस होता है तो हमेशा एक्सरसाइज एर कंडिशन कमरे में करें जहां अच्छी से हवा आ जा सके और कपड़ों का भी अच्छी से ध्यान रखें लूज कपड़ें पहरें नेक्स्ट रिजन होता है स्वैलिंग अगर आप एक्सरसाइज के बाद खुद को रेपियर करने के लिए जो आपकी बॉड़ी है वो उसकी जो टिशू है वो अतरिक्त लिक्विट भेजते हैं ताकि आपका जो मसल्स पर दवाव पड़े हैं वो सही हो इसके करान से आपको हल लगने की प्रॉब्लम हो सकती है और आपकी बॉड़ी में सूजन मेहसूस हो नेक्स्ट रीजन होता है कि आपने अगर अभी अभी नया एक्सरसाइज करना शुरू किया है तो इसमें आपकी बॉड़ी को हैविट में नहीं रहता है जिसके कारण एक्सरसाइज के बाद क्योंकि हमारा जो सरीर है नया नया अभी फिटनेस रूटीन में आया है तो उसको थोड़ा टाइम चाहिए इस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए तो यह कुछ रीजन होते हैं लेगन अगर इनके अलावा भी आपको जो दर्ध है वो लगातर बना रहता है एक्सरसाइज क के बाद भी आराम करने के बाद भी और जो दर्ध है बहुत तेज होता है तो यह इंडिकेट करता है कि आपने जो हैवी एक्सरसाइज की है उससे आपकी बॉड़ी में कही न कहीं डैमेज हुआ है तो आपको ट्रेट्मेंट लेने की ज़रुद है आई होप आपको वीडिय जानकारी पसंद आई है जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें शेयर